हेलो गाइस, मैं Indresh अपने YouTube channel Indresh GS classes में आप सभी का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, हम लोगों की जो है UP Police के लिए क्लास चल रही थी, UP Police, ठीक है, UP पुलिस भर्ती 2023, जिसका एग्ज़ाम आप लोगों को पता ही है, फरवरी फरवरी 11 फरवरी से 20 फरवरी के बीच में आपका क्या हो जाएगा, एग्ज़ाम हो जाएगा। तो आप लोगों के पास समय नहीं है, कंटिन्यू आप लोगों को Classes प्रोवाइड की जा रही हैं, तो आप लोग पर डे जो है क्लास को ज़रूर देखा करिए, ठीक है। तो चलिए ज़्यादा बातें ना करते हुए, Hindi का वेटेज आप लोगों को पता ही है, सैंतीस क्वेश्चन आएंगे। इस सैंतीस क्वेश्चन में हमको कम से कम जो है चौंतीस क्वेश्चन सही करना है, ठीक है। टारगेट हमारा होना चाहिए कितना, चौंतीस क्वेश्चन का, ठीक। तो ये ये चीज़ें कब होंगी, जब आप प्रैक्टिस करना स्टार्ट कर देंगे पर डे। तो चलिए आज का पहला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर वन आप लोगों के सामने है। क्वेश्चन नंबर वन क्या कह रहा है कि कौन सा वर्ण मूल व्यंजन नहीं है, कौन सा वर्ण जो है क्या है, मूल व्यंजन नहीं है। थ है, प है, सा है या छ है। तो कौन सा जो है इसमें मूल व्यंजन नहीं है, इस चीज़ को आप लोगों को बताना है, बताइए। तो ये हमारे कौन से हो गए, संयुक्त। संयुक्त व्यंजन कौन कौन से होते हैं, देखिए संयुक्त व्यंजन, संयुक्त व्यंजन कौन कौन से हैं, तो ये हमारे संयुक्त व्यंजन होते हैं। स हो गया, ये वाला छोटा वाला स, ह और बड़ा वाला स, ठीक है। ये सभी हमारे क्या होते हैं, संयुक्त व्यंजन होते हैं, ठीक है। और कौन सा अंतस्थ व्यंजन होता है, अंतस्थ व्यंजन य, र, ल और व, ये सभी हमारे क्या होते हैं, अंतस्थ व्यंजन होते हैं, ठीक है। स्पर्श व्यंजन कौन से होते हैं, स्पर्श व्यंजनों की संख्या कितनी है, स्पर्श व्यंजन की संख्या कितनी है, ट्वेंटी फाइव, कितनी है, ट्वेंटी फाइव, ठीक है। जैसे का वर्ग हो गया, ठीक, का वर्ग हो गया, च वर्ग हो गया, ठीक है, ट वर्ग हो गया, ठ वर्ग हो गया, ठीक। तो इसमें कौन सा जो है वर्ण मूल व्यंजन नहीं है, इसको पूछा है। तो इसका राइट आंसर जो है क्या है हमारा, थ, ये हमारा क्या है, मूल व्यंजन नहीं है, ठीक है। क्या है, मूल व्यंजन नहीं है, ठीक। चलिए आगे आते हैं, क्वेश्चन नंबर टू बताएंगे। कह रहा है कि कौन सा वर्ण संयुक्त, संयुक्त नहीं है, मतलब संयुक्त अक्षर से मिलकर बना नहीं है, ठीक है, इसको बताना है। तो औ देखिए किससे किससे मिलकर बना है, औ, औ जो हमारा किसी किससे मिलकर बनता है, तो किसे मिलकर बनता है, तो अ प्लस ओ मिलके क्या हो जाता है, औ हो जाता है, ठीक है। अ प्लस ओ मिलके क्या हो जाता है, औ हो जाता है, ठीक। और बताइए, और छ, छ किससे मिलके बनता है, क प्लस स मिलके क्या हो जाता है, छ बन जाता है, ठीक। और स षटकोण वाला सा तो पूरा है ही, और कौन सा है, इया, इसको बताइए।
कौन सा वर्ण संयुक्त नहीं है बताइए। तो इसका भी क्या है, संयुक्त नहीं है। यहाँ लिखना चाहिए कौन सा अक्षर संयुक्त, इसमें तो कई अक्षर नहीं है, ये भी देखिए संयुक्त है, ये भी संयुक्त है, बट ये दोनों तो नहीं है, कुछ तो त्रुटियां हैं इसमें, इसमें दो ऑप्शन गलत होंगे, ठीक है। चलिए तो दो ऑप्शन गलत होंगे, ठीक। चलिए आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर आप तीसरा बताएंगे। क्वेश्चन नंबर थ्री क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा ऋण शब्द है। ऋण शब्द जो होते हैं कितने होते हैं, तीन होते हैं। कौन कौन सा, एक ऋण होता है, एक क्या होता है ऋण होता है, एक क्या होता है यौगिक होता है, एक क्या होता है यौगिक, और एक हमारा क्या होता है योग ऋण होता है। एक क्या होता है योग ऋण होता है, ठीक है, योग ऋण होता है। यौगिक शब्द कौन सा, कौन सा शब्द यौगिक है इसको बताना है। कौन सा शब्द यौगिक है, काला इसमें क्या है यौगिक है, काला, काला शब्द हमारा क्या है यौगिक है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या आ जाएगा, बी पार्ट बिल्कुल सत्य हो जाएगा, ठीक है। बी पार्ट क्या होगा हमारा, बिल्कुल सत्य होगा, ठीक। नेक्स्ट चलते हैं, क्वेश्चन नंबर आप बताएंगे फोर। क्वेश्चन नंबर फोर क्या कह रहा है, क्वेश्चन नंबर फोर कह रहा है कि बुढ़ापा भी, बुढ़ापा भी एक प्रकार का अभिशाप है। वाक्य में बुढ़ापा कौन सी संज्ञा है, बुढ़ापा में कौन सी संज्ञा है, बु बूढ़ा से क्या हो जाता है बूढ़ा पा बन जाता है। इसमें कौन सा पा प्रत्यय लगाने पे क्या बना है, भाववाचक संज्ञा। प्रत्यय प प्रत्यय लगाने पर क्या बना है, भाववाचक संज्ञा बना है। क्या, भाववाचक वाचक संज्ञा, ठीक है, भाववाचक संज्ञा। संज्ञा के कितने भेद होते हैं, तो संज्ञा के संज्ञा के पांच भेद होते हैं। संज्ञा के कितने भेद होते हैं, तो पांच होते हैं। कौन कौन सा, एक व्यक्तिवाचक हो गया, जातिवाचक, समूहवाचक, पदार्थवाचक और भाववाचक। तो इसका राइट आंसर क्या आ जाएगा, भाववाचक, ठीक। चलिए नेक्स्ट चलते हैं, अगला क्वेश्चन। क्वेश्चन आप कौन सा था, चौथे का बी पार्ट बिल्कुल सही है, ठीक। चलिए पांचवा, सर्वनाम के भेद कितने होते हैं, ठीक। सर्वनाम कहते किसे हैं, तो संज्ञा के स्थान पर ये क्या होते हैं, संज्ञा, संज्ञा के स्थान या बदले, संज्ञा के स्थान पर प्रयोग होने वाले, प्रयोग होने वाले, होने वाले, होने वाले शब्द, होने वाले शब्द क्या कहलाते हैं, सर्वनाम कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं, सर्वनाम, सर्वनाम कह, कहलाते, कहलाते हैं, ठीक है, सर्वनाम कहलाते हैं। इनके भेद कितने होते हैं, टाइप कितने होते हैं, तो इनके टोटल छः भेद होते हैं, ठीक। कितने होते हैं, छः भेद होते हैं। इसका राइट आंसर क्या आ जाएगा, डी पार्ट बिल्कुल सत्य हो जाएगा। क्या हो जाएगा, डी पार्ट बिल्कुल सत्य हो जाएगा, ठीक। चलिए आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर आप बताएंगे, क्वेश्चन नंबर सिक्स, क्वेश्चन नंबर सिक्स कह रहा है कि संयुक्त क्रिया का उदाहरण कौन सा है? संयुक्त क्रिया का उदाहरण कौन सा इसमें है? तो कर्म के आधार पर क्रिया कितने प्रकार की होती है? तो कर्म के आधार पर जो हमारी क्रिया होती है, कर्म के आधार पर जो क्रिया होती है वो दो प्रकार की होती है, ठीक है। एक कौन सी होती है? एक सकर्मक होती है, एक सकर्मक होती है और एक क्या होती है? अकर्मक होती है, ठीक है। अकर्मक होती है, क्या होती है? अकर्मक होती है, जिसमें कर्म आता है, जो कर्म के साथ क्रिया आती है, कर्म के साथ जो क्रिया आती है उसे बोलते हैं सकर्मक। जो कर्म के साथ जहाँ कर्म नहीं आता है, जहाँ कर्म नहीं आता है वो क्या होती है? अकर्मक होती है, ठीक है। तो रस्सी जल गई, ठीक है, रस्सी क्या हो गई? जल गई। सीता पढ़ रही है, तुम प्रतिदिन पढ़ने आया करो, बच्चा सोता है। बताइए इसमें कौन सी संयुक्त क्रिया है? मतलब क्या है वो संयुक्त क्रिया का इसमें क्या किया गया है? यूज किया गया है। पढ़, प्रतिदिन, देखिए आना भी करो, पढ़ने आया करो, देखिए यहाँ से लेके यहाँ तक ये पूरी क्रिया, पढ़ने भी है, आया करो, ये सभी क्या है हमारी दो क्रियाएं हैं, इसी को बोलते हैं संयुक्त क्रिया, ठीक है। एक साथ जब दो क्रियाएं जुड़ जाती हैं तो वहाँ क्या हो जाती है? संयुक्त क्रिया हो जाती है, ठीक है। चलिए आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर, अगला का बताएंगे आप क्वेश्चन नंबर सेवन का क्या हो जाएगा? क्वेश्चन नंबर सेवन बताएंगे, रिजु का विलोम क्या होगा? रिजु, रिजु का विलोम बताइए, रिजु का विलोम, इसका क्या बताना है? विलोम बताना, तो क्या आ जाएगा? वक्र हो जाएगा। रिजु का विलोम क्या होगा? वक्र हो जाएगा, ठीक है। सरल का, सरल का विलोम बता दीजिए, सरल का विलोम क्या होगा? कठिन होगा, ठीक है। सरल का विलोम क्या होगा? कठिन होगा, ठीक है। सीधा का विलोम क्या हो जाएगा? सीधा का विलोम क्या हो जाएगा? टेढ़ा हो जाएगा, ठीक है, टे टेढ़ा हो जाएगा, ठीक है। क्या हो जाएगा? टेढ़ा हो जाएगा, ठीक, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, तो इसका राइट आंसर क्या आ जाएगा? वक्र आ जाएगा ना, तो डी पार्ट इसका भी क्या होगा? बिल्कुल सत्य हो जाएगा। डी पार्ट क्या होगा? इसका भी सत्य होगा। नेक्स्ट आ जाइए क्वेश्चन नंबर सात बताएंगे। क्वेश्चन नंबर सात देखिए, आठ बताइए, कह रहा कि दिए हुए काले अक्षर वाले शब्द का विपरीतार्थक शब्द बताइए। इसमें दिया ही नहीं कौन सा काला अक्षर है, ठीक है। चलिए इसमें बता दीजिए प्रतिकूल का, प्रतिकूल का विलोम क्या होता है? अनुकूल हो जाता है, अनुकूल हो जाता है, ठीक है। क्या होता है? अनुकूल होता है, ठीक है। क्या होता है? प्रतिकूल का अपोजिट क्या होता है? अनुकूल होता है, ठीक है। विरुद्ध का क्या हो जाता है? विरुद्ध, जो आपके विरुद्ध हैं उसको, उसका विपरीत क्या होगा? आपके सापेक्ष जो होते हैं, ठीक है। विरुद्ध और सापेक्ष क्या है? एक दूसरे के अपोजिट हैं, ठीक है। नेक्स्ट चलिए क्वेश्चन नंबर आप बताएंगे नाइन्थ, कह रहा है कि तथापि शब्द का संधि विच्छेद बताइए। तथापि, तथापि शब्द में संधि विच्छेद बताना है। तथा, इसका क्या हो जाएगा? तथा प्लस अपि, तथा प्लस अपि मिलके क्या होता है? इसका अ, इसका आ और इसका अ मिलके क्या हो जा रहा है? बड़ा वाला आ हो जाती है। किस संधि में होता है? तो ये हमारी दीर्घ संधि में होता है। तो इसका राइट आंसर क्या आएगा? तथा प्लस अपि मिलके तथापि हो जाता है, ठीक है। क्या हो जाएगा? तथापि होता, होता है, ठीक। संधि, संधि कितने, संधि के कितने भेद होते हैं? तो संधि के तीन भेद होते हैं। कितने भेद होते हैं? तो संधि के तीन भेद होते हैं। कौन कौन से होते हैं? इसके तीन भेद होते हैं, ठीक है। पहला क्या होता है? स्वर संधि होता है, ठीक है, स्वर संधि होता है। दूसरा क्या होता है? विसर्ग विसर्ग संधि होता है, ठीक है, विसर्ग संधि होता है। और तीसरा क्या होता है? व्यंजन संधि होता है, ठीक, कौन सा? व्यंजन संधि होता है, ठीक है, कौन सा होता है? व्यंजन संधि होता है, ठीक। और स्वर संधि के कितने भेद होते हैं? तो पांच भेद होते हैं। कौन कौन सा? एक दीर्घ स्वर संधि होता है, एक दीर्घ होता है, एक क्या होता है? गुण होता है, एक क्या होता है? गुण होता है, एक क्या होता है? यण होता है, एक क्या होता है? वृद्धि होता है, एक क्या होती है हमारी वृद्धि संधि होती है, और एक क्या होती है? आयादि संधि होती है। पांचवी क्या होती है? आयादि संधि होती है। याद रखिएगा, तथा प्लस अपि मिल के तथापि हो जाता है। कौन सी संधि है? दीर्घ संधि है। संधि के कितने भेद होते हैं? तीन। दो वर्णों के मेल को हम लोग संधि कहते हैं। संधि तीन प्रकार का होता है, स्वर संधि, विसर्ग संधि, व्यंजन संधि। स्वर संधि के कितने भेद होते हैं? पांच होते हैं। कौन कौन सा? दीर्घ, गुण, यण, वृद्धि और आयादि। दीर्घ, गुण, यदि, दीर्घ, गुण, यण और वृद्धि और आयादि, ठीक है, याद रहेगा। तो इसका क्या जाएगा? सी पार्ट बिल्कुल सत्य हो जाएगा। चलिए आगे, चलिए आते हैं क्वेश्चन नंबर दस। क्वेश्चन नंबर दस का रहा है, गौरव शब्द किस तद्धति, किस तद्धति प्रत्यय के योग से बना हुआ है? गौरव, गौरव शब्द किस तद्धति प्रत्यय का प्रयोग करके बना हुआ है, इसको बताइए। ए पार्ट अ का, ई का, आमन का, कोई नहीं। बताइए गौरव, तो इसमें क्या होता है? प्रत्यय। प्रत्यय क्या होता है? किसी शब्द के पीछे लगता है। प्रत्यय क्या होता है? किसी शब्द के पीछे लगकर उसके अर्थ को क्या कर देता है? कन्वर्ट कर देता है। यह क्या होता है? एक प्रकार का शब्दांश होता है। क्या होते हैं? शब्दांश होते हैं, शब्द के अंश होते हैं, ठीक है। इसके कितने भेद होते हैं? दो भेद होते हैं। एक तो हमारा क्या होता है? तद्धति होता है, ठीक है, एक तद्धति प्रत्यय होता है, एक हमारा क्या होता है? कृत प्रत्यय होता है। कृत, कृदंत या कृत प्रत्यय होता है, ठीक है, कृत प्रत्यय, ठीक है। जो क्रिया के साथ लगते हैं, जो प्रत्यय क्रिया के साथ लगते हैं, जो प्रत्यय, जो प्रत्यय क्रिया के साथ, क्रिया के साथ, क्रिया के साथ लगते हैं, उन्हें हम लोग क्या बोलते हैं? तद्धति प्रत्यय बोलते हैं। जो संज्ञा सर्वनाम के साथ लगते हैं, जो संज्ञा सर्वनाम विशेषण के साथ यूज किए जाते हैं, संज्ञा सर्वनाम और विशेषण के साथ यूज किए जाते हैं, वो जो है हमारे क्या कहलाते हैं? क्या कहलाते हैं? वो तद्धति प्रत्यय कहलाते हैं। गौरव में कौन सा प्रत्यय लगा है? तो गौरव में अप्रत्यय लगा हुआ है, ठीक है, क्या अप्रत्यय लगा हुआ, ठीक। चले आगे, चलिए नेक्स्ट चलते हैं। क्वेश्चन नंबर आप बताएंगे कौन सा? ग्यारह। सिर दर्द का समास विग्रह, सिर दर्द का समास विग्रह करिए। तो समास बताइए, सिर में दर्द, सिर का दर्द, सिर को दर्द, सिर से दर्द, बताइए। तो सिर में क्या होता है? दर्द होता है, तो इसमें कौन सा है? सप्तमी तत्पुरुष है, ठीक है। अधिकरण में प पर जहां आता है अधिकरण तत्पुरुष है। तो समास बता दीजिए, समास, ठीक है, क्या होता है? समास, ठीक है, समास, ठीक। समास के कितने भेद होते हैं? छह भेद होते हैं। कितने भेद होते हैं? छह भेद होते हैं। कौन कौन सा होता है बताइए? अव्ययी भाव, अव्ययी भाव, अव्ययी भाव समास, ठीक, अव्ययी भाव समास, तत्पुरुष समास, ठीक है, तत्पुरुष समास और द्वंद्व समास। क्या होता है? द्वंद्व समास, द्विगु समास, द्विगु समास, कर्मधारय, ठीक है, कर्मधारय, कर्मधारय और बहुव्रीहि, और कौन सा होता है? बहुव्रीहि समास होता है, ठीक है, बहुव्रीहि समास होता है, ठीक, क्या होता है? बहुव्रीहि समास होता है, ठीक, कौन सा होता है? बहुव्रीहि समास होता है, ठीक। अव्ययी भाव में पहला पद इसमें क्या होता है? पहला पद क्या होता है? पहला पद क्या होता है? प्रधान होता है। पहला पद क्या होता है? प्रधान। तत्पुरुष में उत्तर पद इसका क्या होता है? उत्तर पद क्या होता है? प्रधान होता है। उत्तर पद क्या होता है? उत्तर पद क्या होता है? प्रधान होता है, ठीक। द्वंद्व में क्या होता है? दोनों पद क्या होते हैं? दोनों पद क्या होते हैं? दोनों पद क्या होते हैं? प्रधान होते हैं। दोनों पद क्या होते हैं? प्रधान होते हैं, ठीक है। दोनों पद क्या होते हैं? प्रधान होते हैं। द्विगु में क्या होता है? पहला पद क्या होता है? संख्यावाची होता है। द्विगु में क्या होता है? पहला पद क्या होता है? संख्यावाची होता है, ठीक। क्या होता है? संख्यावाची होता है, ठीक है, संख्यावाची होता है। कर्मधारय में विशेषण और विशेष्य की बात की जाती है, इसमें भी क्या होता है? उत्तर पद क्या होता है? प्रधान पद होता है, ठीक है। अब बहुव्रीहि में क्या होता है? तीसरा पद क्या होता है? तीसरा पद जो हमारा होता है, तीसरा पद कोई प्रधान होता है, तीसरा पद क्या होता है? प्रधान होता है। याद रखिएगा सारी चीजें। तो इसका राइट आंसर ए पार्ट हो जाएगा, ठीक। इतना सारा डिटेल से बताया गया है, ठीक। तो नोट अगर करना चाहते हैं तो आप नोट भी कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट चलते हैं, क्वेश्चन नंबर बारह। क्वेश्चन नंबर बारह क्या करा? जाह्नवी शब्द का पर्यायवाची कौन सा है? जाह्नवी शब्द किसका पर्यायवाची है? कुमुदिनी का है, रश्मि का है, नलिनी का है या मंदाकिनी का है? तो किसका है? बारह का, तो ये हमारा मंदाकिनी का है, ठीक। किसका है? मंदाकिनी का है, ठीक, जाह्नवी। चलिए नेक्स्ट चलते हैं, क्वेश्चन नंबर तेरह बताइएगा। क्वेश्चन नंबर तेरह कह रहा है कि कौन सा शब्द भ्रमर का पर्यायवाची नहीं है? भ्रमर, भ्रमर मतलब भंवरा होता है, भ्रमर, भ्रमर, ठीक, मतलब भंवरा होता है, क्या होता है? भंवरा होता है इसका, ठीक है। और अली भी होता है, अली भी होता है, ठीक है, अली भी होता है, और मधुप भी होता है, मधुप भी होता है, ठीक है, मधुकर भी होता है, मधुकर भी होता है, ठीक है। ये सभी भंवरे के पर्याय। लेकिन सफरी किसकी होती है? ये हमारी जो है सफरी जो होती है मछली का पर्यायवाची किसका होता है? सफरी जो होता है ये मछली का पर्यायवाची, सफरी, मीन, मत्स्य, ये सभी क्या है? मछली के पर्यायवाची हैं, ठीक। आगे आ जाते हैं, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट बताएंगे आप लोग। क्वेश्चन नंबर चौदह बता दीजिए। क्वेश्चन नंबर चौदह कह रहा है कि नीचे दिए गए शब्दों में से निम्न शुद्ध रूप का क्या करिए, चयन करिए। जागृत कैसे लिखा जाता है? जागृत, जागृत हमारा ए वाला सही होता है, ठीक। इस तरह से हम लोग क्या करते हैं, जागृत को लिख सकते हैं। देखिए किस ऑप्शन में इस तरह लिखा गया, तो यह वाला ऑप्शन आपका बी पार्ट हमारा क्या हो जाएगा, बिल्कुल सत्य हो जाएगा। बी पार्ट क्या होगा, बिल्कुल सत्य होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है आप लोगों के सामने, देखिए प्रणेता, प्रणेता कैसे लिखते हैं? प्रणेता, प्रणेता हम जो है सी पार्ट इस तरह से हम लोग क्या लिख सकते हैं, प्रणेता लिख सकते हैं, ठीक। आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर आप बताएंगे, नीचे दिए गए शब्दों में प्रत्येक सामने उनके चार विकल्प से सही अर्थ का चयन करिए। प्रवृत्ति, प्रवृत्ति, प्रवृत्ति का मतलब क्या होता है? व्हाट इज द प्रवृत्ति? प्रवृत्ति का मतलब क्या होता है? क्वेश्चन नंबर सोलह में प्रवृत्ति मन का झुकाव, प्रवृत्ति का मतलब क्या होता है? मन का झुकाव। प्रेरणा, प्रेरणा किसी से प्रेरणा लेना मतलब सीखना, क्या होता है? प्रेरणा का क्या अर्थ होता है? भेजना, खींचना, धक्का देना या उकसाना, ठीक, किसी चीज़ के लिए उत्साहित करना, प्रेरणा, प्रेरित करना, ठीक है, ये सभी हमारे क्या है, प्रेरणा के अर्थ है। नहीं चलिए आगे आते हैं। अशुद्ध शब्द का, अशुद्ध एवं शुद्ध वर्तनी का चयन करें, शुद्ध वर्तनी का चयन करो। इसमें हमें शुद्ध वर्तनी बताना है। देखिए ये देखिए थोड़ा सा मिसप्रिंट हुआ है, ठीक है। अव-, आवश्यकीय, आवश्यक, तो ये हमारा आवश्यक सही होना चाहिए यहाँ पे, ठीक। अट्ठारह का क्या हो जाएगा, आवश्यक सही हो जाएगा, ठीक, आवश्यक सही हो जाएगा। उन्नीस का देख लीजिए, उन्नीस में क्या करा, अभिषेक, अभिषेक में देखिए कौन सा सही हो जाएगा, अभिषेक, अभिषेक कैसे लिखा जाता है, अभिषेक ऐसे लिखा जाता है या फिर अभिषेक ऐसे लिखा जाता है, बताइए कौन सा सही है। छोड़ दीजिए इन दोनों को, आगे आ जाइए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी बताइए, करा कि निम्नलिखित में व्याकरण की दृष्टि से शुद्ध वाक्य कौन सा है, ठीक है। व्याकरण की दृष्टि से शुद्ध वाक्य, राम शुक्रवार के दिन दिल्ली जाएगा, महादेवी वर्मा विदुषी लेखिका थी, मैं आता आता रुक गया, ये तो बिल्कुल गलत है, ठीक है। हमसे मैंने बहुत दिनों तक उसकी प्रतीक्षा देखी, देखी नहीं प्रतीक्षा की होता, ये भी गलत हो गया, ठीक है। अब बचे हमारे दो ऑप्शन, ठीक है। दो ऑप्शन में देखिए, महादेवी वर्मा विदुषी लेखिका थी, राम शुक्रवार के दिन दिल्ली जाएगा, इसमें शुक्रवार, राम शुक्रवार को दिल्ली जाएगा, दिन की कोई ज़रूरत नहीं थी, ठीक है, दिन डाल दिया, तो इस तरह से हमारा राइट क्या आ जाएगा, बी पार्ट हमारा क्या हो जाएगा, बिल्कुल सत्य हो जाएगा, ठीक। नेक्स्ट चलते हैं, क्वेश्चन नंबर इक्कीस का रहा है कि होठों होठों निकली कोठों चढ़ी, मतलब इसका अर्थ बताना, मुहावरा दिया, होठों निकली कोठों चढ़ी का अर्थ बताइए, तो क्या हो जाएगा, मुंह से निकली बात फैल जाती है, ठीक है, मुंह से निकली बात क्या हो जाती है, पूरे समाज में फैल जाती है, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन आप बताएंगे ट्वेंटी टू, ट्वेंटी टू क्या करा, अक शब्द के अनेकार्थी शब्द समूह का चयन करिए। अंक होगा, अक नहीं होगा, यहाँ अंक होना चाहिए, ठीक है। अंक का क्या क्या होता है बताइए, अंक होगा, ठीक है, पॉइंट भी लगा हुआ। अंक का क्या होगा, अनेकार्थी शब्द कौन कौन सा है इसको बताइए। तो इसका क्या होता है, अनेकार्थी क्या होता है, गोंद होता है, ठीक है, गोंद होता है। इसका अर्थ क्या होता है, संख्या होता है, ठीक है, संख्या होता है, अध्याय होता है, अध्याय, ठीक, क्या होता है, अध्याय होता है। तो इसका राइट आंसर बी पार्ट हमारा क्या होगा, बिल्कुल सत्य हो जाएगा, ठीक। आते हैं आगे क्वेश्चन नंबर, अगर वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा तो वीडियो को शेयर जरूर करिए अपने दोस्तों में, ठीक है। चलिए, व्याकरण में काल का क्या अर्थ होता है बताइए। व्याकरण जो होता है उसमें काल जो शब्द होता है उसका अर्थ क्या होता है। जो काल होता है, जो आप काल पढ़ते हैं ना व्याकरण में, इसके कितने भेद होते हैं, तो तीन होते हैं। इसके कितने भेद होते हैं, एक क्या होता है, वर्तमान काल होता है, ठीक है, वर्तमान काल होता है, वर्तमान काल होता है, ठीक है, एक वर्तमान काल होता है, एक क्या होता है, भविष्य काल होता है, ठीक है, क्या होता है, भविष्य काल होता है, एक क्या होता है, भूतकाल होता है, क्या होता है, भूत काल होता है, ठीक, क्या होता है, भूत काल होता है, ठीक है।
क्या होता है? भूत। इसकी, इसका अर्थ क्या होता है? समय होता है। क्या होता है? समय होता है, ठीक। क्या होता है? समय होता है। आ जाइए नेक्स्ट चलते हैं, क्वेश्चन नंबर आगे बताएंगे। क्वेश्चन नंबर चौबीस, पत्र से हमेशा दो क्वेश्चन जरूर आएंगे पत्र से, ठीक है, पत्र लेखन से। एक पत्र अनेक अधिकारियों को लिखा जाता है उसे क्या कहते हैं? मतलब कोई मेजर बड़ा अधिकारी है उसके द्वारा पत्र अनेक छोटे अधिकारियों को, इस अधिकारी को लिखा गया, किसी और अधिकारी को लिखा गया, किसी और को लिखा गया, किसी और को लिखा गया, एक ही लिखता है वो सबके में क्या हो जाता है? सर्कुलेट हो जाता है। तो इस तरह के पत्र को हम लोग क्या कहते हैं? तो इस तरह के पत्र को क्या कहते हैं? पृष्ठांकित कहते हैं, कार्यालय ज्ञापन, विज्ञापन या परिपत्र कहा जाता है। तो ऐसे पत्र को हम लोग क्या कहते हैं? परिपत्र कहते हैं, ठीक है। एक अधिकारी द्वारा अनेक अधिकारियों को लिखा जाता है, इस तरह के पत्र को हम लोग क्या कहते हैं? परिपत्र कहते हैं, ठीक। आ जाइए नेक्स्ट चलते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव क्या करा है? सस्वर वाचन का अभ्यास कराने के लिए सबसे उपयुक्त साधन क्या है? स्वस्वर मतलब स्वर के साथ, सा का मतलब क्या होता है? साथ, स्वर का मतलब क्या होता है? बोलना। वाचन का अभ्यास कराने के लिए सबसे उपयुक्त क्या है? सस्वर वाचन, मौन वाचन, सामूहिक वाचन या आदर्श वाचन। पच्चीस का क्या हो जाएगा? सामूहिक वाचन क्या होता है? सबसे बेहतरीन होता है, ठीक है। सस्वर वाचन का अभ्यास कराने के लिए समूह में अगर किसी चीज़ का वाचन कराएंगे तो वह चीज़ें सबसे परफेक्ट होंगी, ठीक। नेक्स्ट चलते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स क्या कह रहा है? जो काम तुम्हें दिया गया, जो काम तुम्हें दिया गया उसे देखो, वाक्य में किस में किस अर्थ का की व्यंजना कराई जा रही है? व्यंजना भी, व्यंजना से भी क्वेश्चन पूछता है। संदेश, आज्ञा, निषेध या प्रश्न, बताइए कौन सी व्यंजना? जो काम तुम्हें दिया गया है उसे देखो, ठीक है। क्या निषेध किया जा रहा, आज्ञा दी जा रही है, संदेश दिया जा रहा है या प्रश्न? प्रश्न तो किया नहीं जा रहा है, ठीक है। निषेध तो भाव नहीं है, ठीक है। अब बताइए दो ऑप्शन मैंने फिफ्टी फिफ्टी कर दिया, इसमें बताइए तो इसमें आज्ञा दी जा रही, क्या आज्ञा दी जा रही कि जो आपको काम दिया गया उसको आप देखो, ठीक। चलिए नेक्स्ट, सृजन की इच्छा के लिए एक शब्द है सृजन। जो व्यक्ति क्या होते हैं? सृजनशील होता है, ठीक है, उसको क्या सृजना बोलते हैं। महत्वाकांक्षी, आकांक्षा, सी सी सृच्छा, बताइए क्या कौन सा हो जाएगा ट्वेंटी सेवन का? तो इसका राइट आंसर क्या होगा? सी सृच्छा होगा, ठीक है। ट्वेंटी सेवन का क्या होगा? सी सृच्छा होगा, उसके अंदर सृजन करने की क्षमता बहुत अधिक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा पुल्लिंग है? मैंने कितनी बार बताया, स्त्रीलिंग पुल्लिंग अगर निकालना है तो आप अच्छा अच्छी लगा के, मेरा मेरी लगा के, या फिर जो है क्वेश्चन करके आप क्वेश्चन मतलब प्रश्न वाक्य बना करके आप जो है वहाँ पे चेक कर सकते हैं, ठीक है। घोषणा तो आप क्या अच्छी घोषणा हुई, ठीक है, या क्या स्त्रीलिंग है। सदन, सदन कैसा है? अच्छा है, ठीक है। झील अच्छी है, कस्तूरी अच्छी है, तो देखिए इसमें अच्छी अच्छी जहाँ आ रहा वो स्त्रीलिंग हो गया, लेकिन सदन हमारा क्या होता है? अच्छा होता है, तो ये हमारा डी क्या हो जाएगा? सदन बिल्कुल सत्य हो जाएगा। सदन किसका पर्यायवाची है? तो घर का पर्यायवाची भी है सदन, ठीक है, ये भी याद रखिएगा। तो अट्ठाईस का राइट आंसर आप लोगों के सामने है, तो डी पार्ट बिल्कुल सत्य हो जाएगा। आ जाइए चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन का क्या कर रहा है? ट्वेंटी नाइन का रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा शब्द स्त्रीलिंग नहीं है? इसमें स्त्रीलिंग बताना है। फिर अच्छा अच्छी अच्छी नदी है, अच्छी गाय है, अच्छी गंगा, अच्छा गंगा, अच्छी गंगा है, अच्छा रवि है, अच्छा रवि, इसका भी क्या आ जाएगा? डी ही आएगा, ठीक है। आप चेक कर सकते हैं, ये तो मैंने ट्रिक बता ही दिया है, ठीक है। इस पर ज़्यादा समय लेने की जरूरत नहीं, जिस पे समय देने की जरूरत है उन क्वेश्चनों पे मैं समय देता ही हूँ। उत्कर्ष शब्द में उपसर्ग लगा हुआ है, ठीक है। मैंने कितनी बार बताया उपसर्ग हमारे होते क्या हैं। उपसर्ग जो होते हैं वो क्या होते हैं, शब्द के अंश होते हैं। क्या होते हैं, शब्दांश होते हैं। क्या होते हैं, शब्दांश होते हैं। याद रखिएगा उपसर्ग क्या होते हैं हमारे, शब्दांश होते हैं, ठीक है। और शब्द के पहले लगते हैं। क्या लगते हैं, शब्द के पहले लगते हैं, ठीक है, शब्द के पहले लगते हैं, ठीक। इसको जब ब्रेक करते हैं तो इसमें से एक मूल शब्द निकलता है, एक मूल शब्द निकलता है, एक मूल शब्द निकलता है और प्लस एक क्या निकलता है, एक मूल शब्द और क्या निकलता है, एक हमारा उपसर्ग निकलता है, ठीक। क्या निकलता है, उपसर्ग, ठीक है, क्या उपसर्ग, ठीक। इतनी चीज याद रखिएगा, ठीक। उत्सर्ग, उत प्लस उत्कर्ष, उत प्लस कर्ष मिलके क्या होता है, उत उत्कर्ष हो जाता है, ठीक। तो राइट आंसर क्या आ जाएगा, बी पार्ट हमारा क्या होगा, सही हो जाएगा। थर्टी का क्या होगा, बी पार्ट, ठीक। चलिए आगे बता देंगे क्वेश्चन नंबर आप कौन सा, क्वेश्चन नंबर एक, दोनों लास्ट क्वेश्चन है आज के हमारे, ठीक है। त्रिभुज, त्रिभुज शब्द में कौन सा समास है बताइए। जहाँ तीन भुजाओं का मेल होता है वहाँ कौन सा होता है, त्रिभुज होता है, ठीक है। तीन भुजाओं के मोल मेल को हम लोग क्या कहते हैं, त्रिभुज कहते हैं, ठीक है। देखिए यहाँ पे तीन भुजाएं जहाँ मिलकर के एक आकृति का निर्माण करती हैं उसे कहते हैं त्रिभुज, ठीक है। एक भुजा, दो भुजा, तीन भुजा मिल करके क्या करें, एक आकृति का निर्माण कर रही हैं जिसको हम लोग त्रिभुज कहते हैं। तो जहाँ पहला शब्द क्या होता है, संख्यावाची होता है, वहाँ कौन सा अलंकार, कौन सा समास होता है, तो द्विगु होता है। कौन सा होता है, द्विगु। देश में देशभक्त जो क्या है, देश के लिए जिसके अंदर क्या है, भक्ति है, वो कौन सा है, देश की भक्ति, वहाँ क्या होगा, षष्ठी तत्पुरुष हो जाएगा, ठीक है। इसमें कौन सा तत्पुरुष है, ठीक। तो पूर्व आपको पता है समास से भी तीन से चार क्वेश्चन आना ही आना है, ठीक। मैंने सारे क्वेश्चन को आप लोगों को बता ही दिया, अब आप बताएंगे आपके कितने सही हुए, बताइए फटाफट कितने सही हुए बताइए। थर्टी टू क्वेश्चन में से आपके कितने सही हुए, गद्यांश के आज क्वेश्चन हम लोग नहीं ले रहे हैं, ठीक है। बताइए थर्टी टू में से आपके कितने सही हुए, इस चीज़ को आप लोग जरूर बताइए, बताइए फटाफट, ठीक। तो अगर वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ वीडियो को शेयर भी कर दिया करिए, अपने दोस्त, अपने फ्रेंड, अपने मित्र में सभी में शेयर कर दीजिए। Reasoning की भी क्लास आपको पर डे प्रोवाइड की जा रही है, Reasoning, ठीक है। मैथ की भी क्लास बहुत जल्दी स्टार्ट हो जाएगी, और Hindi की तो चली रही है, आप लोग देख ही रहे हैं, और जी के जी एस आप लोगों के सामने ही है, और थोड़ा सा वीडियो को शेयर भी कर दिया करिए, ठीक। तो आज के लिए इतना ही। वीडियो अगर शेयर लगा तो वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, चैनल को वीडियो अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।